हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आप लोगों की तैयारी बेहतर चल रही होगी। गाइस, अगर आप लोग CRPF head constable, minister SI या फिर सीआरपीएफ पैरामेडिकल स्टाफ की तैयारी कर रहे हैं तो आज का ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा खास रहने वाला है। चाहे आपका CRPF head constable, minister SI का एग्जाम हो या फिर सीआरपीएफ पैरामेडिकल स्टाफ, कहने का मतलब सीआरपीएफ से संबंधित किसी भी एग्जाम भी अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही खास रहने वाला है। तो देखिए, सीआरपीएफ का एग्जाम जो है आप लोगों का 22 से 28 फरवरी के बीच में लगा हुआ है। लगभग आप लोगों के पास 2 से 3 दिन शेष बचे हुए हैं। यहाँ से ये मान के चलिए 2 से 3 क्वेश्चन आपके सीआरपीएफ के एग्जाम में हर हाल में पूछे जाएंगे, चाहे CRPF head constable, minister SI हो या फिर सीआरपीएफ पैरामेडिकल स्टाफ हो। अगर आप सीआरपीएफ की किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा खास रहेगा। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। ये स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आज के इस सेशन में पहला क्वेश्चन, सीआरपीएफ के महानिदेशक कौन है? तो सीआरपीएफ के वर्तमान महानिदेशक हैं एस एल थाउसेन। ये आपको ध्यान में रखना है, महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए। भारत सरकार ने 1988 बैच के आईपीएस अधिकारी एस एल थाउसेन को सीआरपीएफ महानिदेशक बनाया है। वहीं अनीस दयाल सिंह को आईटीबीपी के महानिदेशक की जिम्मेदारी दी गई है। दरअसल मध्य प्रदेश कैडर के 1988 बैच के अधिकारी थाउसेन वर्तमान में सीमा सुरक्षा बल, सशस्त्र सीमा बल एसएसबी के डीजी के रूप में कार्यरत हैं। सो गाइस, अगला क्वेश्चन देखेगा। अगला क्वेश्चन है कि सीआरपीएफ की स्थापना कब हुई थी? तो सीआरपीएफ की स्थापना 27 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को हुई थी। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ भारत के केंद्रीय सशस्त्र बलों में सबसे बड़ा है। ये भारत सरकार के गृह मंत्रालय के तहत काम करता है। सीआरपीएफ की प्राथमिक भूमिका पुलिस कार्रवाई में राज्य संघ शासित प्रदेशों की सहायता, कानून व्यवस्था और आतंकवाद विरोध में निहित है। यह क्राउन प्रतिनिधि पुलिस के रूप में 27 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को अस्तित्व में आया। भारतीय स्वतंत्रता के बाद यह 28 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को सीआरपीएफ अधिनियम के लागू होने पर केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल बन गया। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सीआरपीएफ का शौर्य दिवस ये कब मनाया जाता है? तो सीआरपीएफ का शौर्य दिवस 9 अप्रैल को मनाया जाता है। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए। बल के बहादुर जवानों की गाथा को श्रद्धांजलि के रूप में हर वर्ष 9 अप्रैल को शौर्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। पश्चिमी सेक्टर मुख्यालय केरीपुबल द्वारा 102 दुक्राब बटालियन के साथ दिनांक 9 अप्रैल 2021 को दलोचा नवी मुंबई में शौर्य दिवस मनाया गया। सो गाइस, अगला क्वेश्चन देखेगा, सीआरपीएफ का मुख्यालय कहां पर है? तो सीआरपीएफ का मुख्यालय नई दिल्ली में है। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ भारत का सबसे बड़ा सशस्त्र पुलिस बल है। यह फैक्ट आपको ध्यान रखना है। सीआरपीएफ के अगर मुख्यालय की बात करें तो सीआरपीएफ का मुख्यालय नई दिल्ली में है। यह भारत सरकार के गृह मंत्रालय एमएचए के प्राधिकरण के अंतर्गत कार्य करता है। सीआरपीएफ की प्राथमिक भूमिका राज्य केंद्र शासित प्रदेशों को कानून व्यवस्था बनाए रखने और उग्रवाद निरोध के लिए पुलिस के संचालन में सहायता करने में निहित है। यह 27 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को क्राउन रिप्रेजेंटेटिव पुलिस के रूप में अस्तित्व में आया। भारतीय स्वतंत्रता के बाद यह 28 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को संसद के एक अधिनियम द्वारा केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल का नाम दिया गया। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अमित शाह हैं, केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह है। यह भी फैक्ट आपको ध्यान रखना है। सीआरपीएफ का आदर्श वाक्य है तेजस्वी नाव नावधीत मस्तु या सेवा और निष्ठा है। यह भी आपको ध्यान रखना है। सीआरपीएफ के महानिर्देशक हैं कुलदीप सिंह, यह भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। सीआरपीएफ का फुल फॉर्म क्या होता है तो जान लीजिए। सीआरपीएफ का फुल फॉर्म होता है central reserve police force. CRPF में कुल कितनी बटालियन होती हैं? तो सीआरपीएफ में कुल 246 बटालियन हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सीआरपीएफ सैनिकों की संख्या कितनी है? तो सीआरपीएफ सैनिकों की संख्या कुल 10 लाख है। सीआरपीएफ का काम क्या है तो जान लीजिए। इस फोर्स का काम राज्य में कानून व्यवस्था को बनाए रखना और कहीं पर भी दंगे या कोई और गतिविधि हो रही हो तो उसको नियंत्रित करना, जैसे वोटिंग के समय इसी फोर्स का इस्तेमाल किया जाता है। अशांत क्षेत्र में चुनाव के संबंध में बड़े पैमाने पर सुरक्षा व्यवस्था को बनाए रखना। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सीआरपीएफ का आदर्श वाक्य क्या है? तो कि सीआरपीएफ का आदर्श वाक्य है सेवा और वफादारी। सो गाइस अगला क्वेश्चन देखिएगा, 20 मार्च 2022 को 20 मार्च 2022 को सीआरएफ सीआरपीएफ ने कौन सा दिवस मनाया? तो 20 मार्च 2022 को सीआरपीएफ ने अपना तिरासीवां स्थापना दिवस मनाया। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स यानी कि सीआरपीएफ ने 19 मार्च 2022 को जोश और औपचारिक उत्साह के साथ अपना तिरासीवां स्थापना दिवस मनाया है। जम्मू के मौलाना आज़ाद स्टेडियम में तिरासीवें स्थापना दिवस परेड का आयोजन किया गया। यह पहली बार था जब सीआरपीएफ ने राष्ट्रीय राजधानी के बाहर अपना स्थापना दिवस मनाया। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने परेड की सलामी ली और सीआरपीएफ कर्मियों को विभिन्न श्रेणियों में असाधारण उपलब्धियों के लिए वीरता पदक और ट्रॉफियां भी प्रदान की। अगला क्वेश्चन देखेगा। सो गाइस अगला क्वेश्चन है कि भारत में कितने रक्षा बल हैं? तो देखिए भारत में कुल तीन डिवीजन शामिल हैं, भारतीय सेना, भारतीय नौसेना और भारतीय वायुसेना। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए। रक्षा बल थल सेना, नौसेना, वायुसेना एवं तटरक्षक बल मिलकर भारतीय सशस्त्र बल कहलाते हैं। इन्हें भारतीय रक्षा बल भी कहा जाता है।
सबसे पुराना रक्षा बल कौन सा, ये भी क्वेश्चन पेपर में पूछा जा सकता है। तो सबसे पुराना रक्षा बल है असम राइफल्स, जिसे मूल रूप से इसे 1835 में स्थापित किया गया था। ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है, महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए। असम राइफल जिसे मूल रूप से इसे 1835 में स्थापित किया गया था, ये भारत का सबसे पुराना अर्धसैनिक बल है जिसे कछार लेवी भी कहा जाता है। 1835 में अंग्रेजों ने असम क्षेत्र में कछार लेवी की स्थापना की थी। असम राइफल्स का मुख्यालय भारत के शिलोंग में है, यह भी फैक्ट आपको ध्यान रखना है। असम राइफल्स का मुख्य कार्य उत्तर पूर्व अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं की निगरानी करना और अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम और नागालैंड में उग्रवाद का मुकाबला करना है। असम राइफल्स के महानिदेशक की बात करें तो डीजीएआर इसके प्रमुख होते हैं। डीजीएआर का कार्यालय शिलोंग में असम राइफल्स के मुख्यालय में ही है और डीजीएआर गृह मंत्री को रिपोर्ट करता है। वर्तमान DGR lieutenant general Pradeep Chandran Nair हैं। ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। अगर पेपर में पूछा जाए कि आसाम राइफल के वर्तमान डीजीएआर लेफ्टिनेंट जनरल कौन है तो प्रदीप चंद्रन ना, नायर। सो गाइस अगला क्वेश्चन, भारत में सबसे अच्छा अर्धसैनिक बल कौन सा है? 246 बटालियन और अन्य सुविधाओं के साथ सीआरपीएफ। ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो छोटा सा था आप लोगों के लिए, तो ये मान के चलिए यहाँ से दो क्वेश्चन हर हाल में ही पूछे जाएंगे। भले पाँच मिनट का वीडियो हो, तो पाँच मिनट के इस वीडियो में मैंने आप लोगों को काफ़ी कुछ जानकारी दे दी है। ठीक है, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। और जो भी नए बच्चे हैं, जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सभी बच्चे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।